जै हिन जै भारत साथियों साथियों जैसे मैंने बताया था सुभा आप सबको कि मैं हर्याना दौरे पड़ हूँ दो दिन के अभी हम लोग गरो तक से निकल चुके हैं हिसार की दरफ जा रहे हम लोग हर्याना की टीम के साथ ही मेरे साथ हैं मैं आप से उनका भी introduction करा देता और अब दो दिन हर्याना टीप के साथ ही गुजारूंगा जादे जादे लोग जो लोग हिसार के आसपास रहते हैं जो हिसार में भी रहते हैं वो वहां पहुंचें सुबा जब हम रोतक में मिले तो लोगों को मिल करके बड़ा सपोर्ट भी मिला और उनको लगा कि हाँ कोई है जो उनकी समस्या सुन रहा है मैंने बार-बार कहा था आपकी कर्जा मुठी होने तक एक एक वेक्ति का एक रुपे जब तक कर्जा नहीं उतरता तब तक सभी हान को चलाया जाएगा आपको कोई गलत कदम नहीं उठाना है कुछ गलत नहीं करना है आपका भाई, आपका दोस्ट, आपका बेटा, मैं आपके साथ हूँ और इस लड़ाय को लड़ूँगा आपकी इस लड़ाई को अंतिम विल्कुल जो अंतिम लक्ष है हमारा कि आपको करजा मुट किया जाए और फिर आपको आर्थिरूप से संपर मना जाए इस लड़ाई को तब तक लड़ा जाएगा लेकिन इसमें मुझे आपका साथ आपका सही होगा आपका सपोर्ट चाहिए होगा जब तक आप साथ नहीं देंगे जब तक आपका सपोर्ट नहीं मिलेगा तब तक मैं इस लड़ाई को नहीं लड़ पाऊँगा अपनी तरब से प्रियास कर रहा हूँ सुभा भी हम लोग साथ बज़े से घर से निकले हुए है और अभी ट्रेवल पर ही है रास्ते में गाड़ी से ही मैं लाइव आ रहा हूँ और मैं आपको हर्याना के साथियों से मिलवाना चाहता हूँ कि जो हर्याना के साथ ही हमारे साथ है अभी कुछ साथ ही मेरे साथ है और कुछ साथ ही हमें हिसार मिलने वाले है उसके बाद कुछ साथी हमें सिरसा मिलेंगे और फिर अंबाला मिलेंगे तो सबसे पहले हर्याना के प्रदेश प्रभारी मेरे साथ है मुकेश रोई भारते जी वो सार्थी भी है तो मुकेश जी स्वागत है आपका मेरे पेज़ पर सभी साथियों को नमस्कार संदेश क्या देना चाता हूँ कि जैसा जो महीम आपने स्टार्ट की है मैं जनता से एक ही बात कहूँगा कि ये अकेली लड़ाई नी है सब को मिलकर लड़नी होगी और ये एक परिवार के माध्यम से एक परिवार बनके हमको सब को लड़ना पड़ेगा और इस परिवार में सबी को अपना-पना योगदान देना है और अभी जैसा है बोला जाता है फारम बरना अपनी समश्या बताना जैसे परिवार होता है वैसे अपनी समश्या आप दर्ज कराएं और साथ मिलकर इस लड़ाई को लड़ेंगे जो सोने की चिडिया था वही अखन भार भीर दुबारा से निरमान करेऊ हरियाना के साथ तो ऐसे क्या संदläश देना चाहें गाता हरियाना के लोगों को हरियाना के लोगों से यही कहूंगा है कि उसका साथ दे, भाई ये मत देखे कि कौन किस पार्टी से है, किस से नहीं है, आज जो बीड़ा उठाया है, वो देश का बीड़ा है, आपका अकेले का नहीं है, आप समस्या में हो, आप करजे में हो, ये गलती आपकी नहीं है, ये बार-बार बोला जाता है, सर भी बोलते है बार-बार कि ये समश्यास व्यवस्था की है और व्यवस्था बार-बार धोखा दे रही है तो हमें भी अलट हो जाना चाहिए और ये मुद्दा बहुत बड़ा है किसी के घर से एक व्यक्ति जाता है तो उसका पूरा जीवन क्या पूरी जिंद्गी चली जाती है उस परिव परिवार के लिए देश कुछ नहीं बसता फिर जब परिवार निया तो देश भी नहीं है तो परिवार को सुरक्षित करने के लिए इस मुहीम में भड़ चड़कर भाग ले और जहां भी जितना भी हो सकता है तनमन धन से सैयोग करना चाहिए बहुत बढ़िया अभार हमा अपना सब कुछ काम दना चोड़के जब आपके लिए इस देश को एक करज मुक्त बारत बनाने के लिए हम लोग बाहर निकले हुए हैं तो आप लोगों को तो केवल वहां पे आना है जब आपकी मदद मिलेगी आपकी स्पोर्ट मिलेगी तब ही हम लोगों होसला बढ़े गंटा निकाल के वहां आना है जहां हम जा रहे हैं आज हम हिसार में जा रहे हैं अभी दोपेर बाद हमारा तीन से चार के बीच में हिसार में प्रोग्राम है चार बजे चार बजे हिसार में हैं तो हिसार नया पसड़ा हिसार नय पसड़े पे अभी पहुँचिए कल सुभ है दस बजे सिर्षा में हमारा प्रोग्राम है तो सुबह दस बजे सिर्षा में वहां के आसपास के जो लोग है वो सिर्षा में आए और कल दो पैर बाद च्यार बजे च्यार बजे शाम को च्यार बजे कल अंबाला यह प्रोग्राम है तो आप लोग वहां पे पहुंचिए औ और इस पूरे हरियाना की बाकी जो पचे हुए हैं हमारे गुरू जी का मैं तो ऐसान मंद हूँ कि उन्होंने हरियाना के लिए समय निकाला और उन्होंने ये ऐसा बीड़ा उठाया मैं सोच भी है सकता कि करज मुक्त भारत का कोई किसके दिमाग में कैसे आएगा और गुरू बड़े-बड़े मंत्री हैं मुख्य मंत्री हैं केंद्रिय मंत्री हैं राजस्तर के मंत्री हैं उनके दिमाग में ये चीज नहीं है या आपने ये बीड़ा उठाया आप तो मैं कहता हूँ कि सदी के महान आदमियों आपकी गिंती होनी चाहिए बस बहुत-बहुत आबहर इसके जरिए कि हम जैसे लोग तो बाहर आई है अपने गरों से लोगों को जोडने के लिए लोगों को कर दे-दे-धा कि दल्ददने लिए लेकिन अब तृदे की गरों से बाहर निकलने लगे हैं, हमारे साथ जुडने लगे हैं, मैं शुक्रिया जा करना चाहूंगा सर आपका, कि आपने इतनी इतना बड़िया काम किया, इतनी बड़िया मुहिम चलाई, जो सारे देश को जुडने का काम कर रही है, बहुत बहुत शुक्रिया निल जी, हम बारे साथ राहुल पार्चा भारते जी भी है राहुल जी के बास अभी जो मेरे पास फोन आया था उन्होंने बताया के हासी के गाउं में एक व्यक्ति को 21 रुपे किसी को देने थे उसने भी आज पर लिये हुए थे लेकिन वो पैसे ना देने के कारण ने आत्मत्या कर ली उसकी डैट बोडी अभी हॉस्पिटल में ही है एक साथ ही है उन्होंने जो ये जानकारी मुझे दी है वो भी मिलने आने वाले हैं हिसार में और जब ये खबर पक्की हो जाएगी कुछ साक्षे मिल जाएगे तो आप से ये खबर भी बाती जाएगी बताया भी जाएगा वो करजे में हैं तो हम शायद उन्हें मरने से रोक सकते हैं आपके आसपास भी अगर कोई ऐसा व्यक्ति हो जो करजे के दलदल में फसा हुआ हो और ऐसी कोई जानकारी आपको मिलती है तो उसका संपर्क या तो उसे हमारा संपर्क सूतर दीजिए या फिर उसका संपर्क हाई है हम लोग आपके लिए लड़ाई लड़ रहे हैं अगर आप ही नहीं बचेंगे तो लड़ाई किसके लड़ी जा रही है प्लीज ऐसा कोई कदम मत उठाइए अगर आप करजे की दलदल में फसेस पे आपकी गलती नहीं है इसके लिए सरकार की गलत नितिया हर्याना का कोई भी साथी या कहीं से भी कोई भी साथी बात करना चाता है किसी टाइप की कोई प्रोब्लम्स है बैंकिंग वाले परिशान कर रहे हैं कोई भी सला किसी भी टाइप के ये निसुलक है कोई भी करजा मुक्ति के इंदर से या करजा मुक्ति भारत में कोई भी आप से पैसा नहीं मागएगा और ये निसूलक है किसी भी टाइम 24 गंट है अमारे फोन होने किसी भी टाइम आपके बात कर सकते हैं हम आपके साथ खड़े हैं पहले भी खड़े थे आज भी खड़े हैं और जब तक आपका करजा माफ नहीं होगा जैसे गुरुजी ने बताय हम आपके साथ तन्मन धन से खड़े रहे हैं बहुत बहुत शुक्रिया अरुन जी आप भी अपना नंबर शेयर कर दीजिए लोग अगर आपसे संपर करना चाहें तो किस नंबर पर करेंगे मेरा नंबर है जी 9416014379 94164309 किसी भी समय हर्याना के पूरे हर्याना से मैं अकेले किसी जिलेगी बात नहीं कर रहा किसी लोग सबाई बात नहीं कर रहा पूरे हर्याना में किसी भी साथी को अगर कोई कोई गार करना थाया है पूरी टीम आपके लिये धनमंद दन से लगी हुई है और देश के करजा मुक्ति अभियान पूरी तरह से निशुलक है एक रुपया भी चार्ज नहीं किया जाएगा और जैसा अरुंजी ने कहा कि कई दिन मतलब एक एक हफता दस दस दिन लोग अपने इस मिशन में लगा रहे हैं और जैसा उन्होंने शब्दी यूज किया कि अपने वो समय जो अपने परिवार को दे सकते हैं अपने व्यापार को दे सकते हैं वो लोगों के नजरों में तो लग रहा है दिन खराब हो रहे हैं घर वाले परिवार वाले रिश्यार कह रहे हैं कि हम अपना समय खराब कर रहे हैं टाइम खराब कर रहे हैं लेकिन मुझे मुझे मालू पांच बार डेलिकेशन जा चुका है अभी तक उधर से कोई संतोज जनक जवाब नहीं आया है जब तक जवाब नहीं आएगा हम प्रियास करते रहेंगे और आप सबसे भी कहा गया है बार बार कह रहा हूँ जादा जादा लोग तक जानकारी खटा करिए अभी मैं हिसार पहुस्टे है वाल Теперь हमलोग से परवाई के हिसार हम लोग सिर्जा मिलेंगे और कल शाम को चार बजे हम बाहां मिलेंगे वहां पहुस्ठे आप इसके बाद अलगा अलगा राज्यों में आउंगा वाहं भी मुलाकात करेंगे तपतार जाज़ जाज़ लोगों से फर्म भरवाईए अगर फर्म का लिंक नहीं मिल रहा तो मेरे पेच पर जाईए शाहनवाज चौधरी भारते पहली पोस्ट मिलेगी उसमे फर्म का लिंक मिल जाएगा ट्रेनिंग बेटरेंट करिए फॉर्म का लिंक भी लीजिए और जाज़ जाज़ लोगों से फॉर्म भी शेयर करिए ये लाइव या वीडियो भी शेयर करिए मिलते हैं अभी जल्दी आपसे हिसार में आ रहा हूँ हर्याना के साथियों से जो हिसार उसके लोग से बागे आसपस रहते हैं में मुलाकात करूँगा जै हिन जै भारत